हेलो स्टूडेंट, आप सभी काफ़ी स्टूडेंट की डिमांड आ रही थी कि सर फिफ्थ के साथ हमें सिक्स सेमेस्टर भी फिल करना पड़ता है, तो आप सिक्स सेमेस्टर का भी एक बार बता दें। तो मैं पहले बता दूं, ये वीडियो b.com program के लिए है और b.com program के सिक्स सेमेस्टर की हम बात कर रहे हैं। ऑनर्स के लिए अलग से वीडियो आएगी और उसमें ऑनर्स की सिर्फ बात की जाएगी। अब स्टार्ट करने से पहले कुछ बच्चों की क्वेरी आ रही है, सर हमें ये ऑप्शन मिलेगा या ये नहीं मिला तो हम क्या करेंगे, हमारे प्रोविजनिंग है वो तो du अपने हिसाब से देगा। तो जिस सब्जेक्ट का मैं डिस्कस करूँगा मैं हाईलाइट कर दूंगा, और जो मैंने लास्ट क्लास में बोला था अगर मैं होता तो ये लेता, तो ये सब्जेक्ट तो डेफिनेटली आपको मिलेगा ही मिलेगा। वो पिछली क्लास जो बच्चे इस क्लास को देख रहे हैं यूट्यूब पे, तो पिछली क्लास में यूट्यूब के आई बटन पे आप जाओगे ना तो वहाँ मैं दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा लास्ट वाले सेमेस्टर फाइव के सारी डिटेल। अब हम बात करते हैं, और दूसरा क्वेश्चन बच्चों का आ रहा था, सर हम अगर ये सब्जेक्ट चूज़ करें तो दूसरा सब्जेक्ट पे कॉलेज देगा नहीं देगा, तो वही सारी बातें इसमें भी डिस्कस हम कर लेंगे। तो देखिए फिर से अगेन b.com सेमेस्टर सिक्स के अंदर हमारे सिक्स देखा जाए तो मैं थोड़ा सा, तो b.com सिक्स के अंदर देखा जाए तो एक तो डिसिप्लिन स्पेसिफिक इलेक्टिव है, और हम बेसिकली देखा जाए तो इस पे फोकस करके कोई फ़ायदा नहीं है। हमारे मन में तो एक ही चीज़ होता है ना कि चार सब्जेक्ट है, चार कौन से लेने, कौन सा डिसिप्लिन है, कौन सा स्किल है, कौन सा क्या है, मतलब नहीं है। तो सर पहला है कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग, बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, बैंकिंग भी अच्छा सब्जेक्ट है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग भी अच्छा सब्जेक्ट है, कंप्यूटर टैली वगैरह है ये भी अच्छा सब्जेक्ट है, फाइनेंशियल मार्केट सेवी वगैरह का है ये भी अच्छा सब्जेक्ट है। तो सर सारे ही अच्छे हैं तो सारा तो नहीं मिलेगा, आपको इन सभी में से एक चूज़ करना है। और du कोई दे भी सकता है और नहीं भी दे सकता, इसमें से सबसे मेन ये वाला तो du आपको ऑप्शन देगा ही देगा। तो मैं प्रायोरिटी पे रखूंगा management accounting. Sir management accounting क्या होता है? कॉस्ट अकाउंटिंग से थोड़ा सा एडवांस वर्जन होता है, जो आपने कॉस्ट किया है तो मैनेजमेंट अकाउंटिंग, तो थोड़ा सा कोऑर्डिनेशन आपका हो जाता है, तो थोड़ा ईजी रहता है। कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग सर अगर हमारे मन में हो, अच्छा सब्जेक्ट है तो ले सकते हैं क्या? कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग आप आ, लेंगे तो आपको एक प्रॉब्लम आ सकती है, अगर आपने तीसरे सेमेस्टर के अंदर टैक्स अच्छे से पढ़ा है तभी आपको समझ में आने वाला है। बैंकिंग, जिसको बैंकिंग सेक्टर में जाना है, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं और बैंकिंग सेक्टर में जाना है तो वो बैंकिंग ले लेंगे। मैं देखो मेरा मेन पर्पस ये नहीं कि आप ये ले लो, आपको पता होना चाहिए कि ये सब्जेक्ट हमारा आगे फ्यूचर। कुछ बच्चे सोचते हैं बैंकिंग, तो मैं कहूँगा कि भाई बैंकिंग लीजिए, क्योंकि इसके अंदर आपका एनपीए वगैरह हो गया, लोन एडवांसेस, कुछ चीज़ें आपको पता चलेगी। लेकिन हाँ, इन दोनों सब्जेक्ट की कोचिंग नहीं मिलेगी, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, बहुत कम बच्चे चूज़ करते हैं। तो आपको एक तो कोचिंग से लेके प्रॉब्लम हो सकता है और दूसरा आपको स्टडी मटेरियल इजीली अच्छा नहीं मिल सकता। इस पे मैंने टिक किया है, कहीं भी चले जाओ हिंदुस्तान के किसी कोने में मैनेजमेंट अकाउंटिंग का स्टडी मटेरियल अच्छे अच्छे राइटर का अवेलेबल है, कोचिंग भी अवेलेबल है।
कंप्यूटराइज सिस्टम, इस सब्जेक्ट के अंदर टैली है, टैली और, और भी कुछ कंप्यूटर के कंपोनेंट्स वगैरह हैं वो है। फाइनेंशियल मार्केट, ये भी हमारा लगभग थ्योरी और ये थोड़ा थ्योरी और प्रैक्टिकल है। तो मुद्दे की बात करूँ, हम इसमें से दो चीज़ें हमें ध्यान रखना है सब्जेक्ट चूज़ करते हुए। हमारे फ्यूचर के लिए क्या चीज़ बेटर है वो तो देखना ही है, साथ के साथ क्या अवेलेबिलिटी है मार्केट में, किस चीज़ का स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, किस चीज़ को हम अच्छे से पढ़ पाएँगे। पता चला हमें कि भाई बैंकिंग हमने ले लिया है, फ्यूचर के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन हम पढ़ रहे हैं ना कोई मार्केट में स्टडी मटेरियल है ना कुछ है, और हम पढ़ रहे हैं समझ में भी नहीं आ रहा, कोई कोचिंग भी नहीं मिल रहा, तो उस सिचुएशन में आपका एक साल तो ख़राब हो जाएगा ना। तो वो सारी बातों को भी ध्यान रखना पड़ेगा आपको। तो इसमें से मैनेजमेंट अकाउंटिंग ईजीली हर चीज़ मिल जाता है, बाकी ये सब्जेक्ट्स के आपके कोचिंग वगैरह नहीं मिलेंगे, वो चीज़ मैं पहले क्लियर कर दूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि कहीं भी बहुत रेयर, बहुत रेयर ढूंढना पड़ेगा, जैसे कि जिन बच्चों ने पर्सनल टैक्स प्लानिंग लिया था पहले चार सेमेस्टर में, वो इस दुख को समझ सकते हैं कि क्या झेला था उन्होंने। अब अगली बात करते हैं <coughs> अब दूसरा इलेक्टिव इसमें है इंटरनेशनल बिजनेस। इंटरनेशनल बिजनेस कैसे जाता है, फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट, अगेन इसके अंदर वैल्यूएशन ऑफ बॉन्ड्स वगैरह है, जो कि मैं कहूँगा कि ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। कंज्यूमर प्रोटेक्शन, कंज्यूमर का क्या क्या राइट्स हैं जो कि आप पढ़ते आ रहे हो स्टार्टिंग से। ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर, ये जितने भी सब्जेक्ट है इन सभी के स्टडी मटेरियल इजीली अवेलेबल नहीं है मार्केट में, सभी के आपको टेन ईयर मिल सकता है। आपको अगर ढूंढोगे ना कोई स्पेसिफिक राइटर का अच्छा सा बुक मिल जाए, जैसे कि आपने देखा होगा चौथे सेमेस्टर में कॉस्ट के लिए महेश्वरी मित्तल कर लिया, मैनेजमेंट अकाउंटिंग के लिए एम एन अरोड़ा करोगे, तो कुछ बच्चे कह रहे थे सर बुक का भी नाम बता दो, तो मैं बोलता जा रहा हूँ, आप लिख लेना। मैनेजमेंट अकाउंटिंग के लिए एम एन अरोड़ा बुक है, और फाइनेंशियल फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट का ऐसा रस्तोगी, आर पी रस्तोगी है, लेकिन प्रॉपर नहीं है वो भी, मैं वो कहूँगा। तो सर इसके अंदर से अगर मैं बात करूँ तो मैं खुद, मैं आपको जो पढ़ाऊँगा वो ये पढ़ाऊँगा छठे सेमेस्टर में, तो इसकी कोचिंग की तो चिंता खत्म हो गई, ये मैं पढ़ाऊँगा। जो बच्चे यूट्यूब पे क्लास लेते हैं वो यूट्यूब पे ले सकते हैं, जो लाइव एप्लीकेशन पे लेते हैं वो लाइव एप्लीकेशन पे ले सकते हैं, ठीक है ना। इसके साथ साथ और अदर सब्जेक्ट्स का आपको स्टडी मटेरियल ईजिली इस सिर्फ इसका मिल जाएगा ईजिली, बाकी सब्जेक्ट का नहीं मिलेगा। सर हम हर इस सब्जेक्ट को क्या सेल्फ नहीं पढ़ सकते? बिल्कुल पढ़ सकते हैं। कंज्यूमर प्रोटेक्शन वाला भी आप ले सकते हैं, जो कि थोड़ा सिंपल है, थोड़ा इजी है, कंज्यूमर से रिलेटेड है, तो आप पढ़ के कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा दूसरा, ठीक है ना। इसके बाद आ जाते हैं स्किल एनहांसमेंट। इसका स्किल एनहांसमेंट भाई मैं भी नहीं बता सकता आपको मिलेगा क्यों, क्योंकि वो पास्ट जो आपने पांचवें चौथे तीसरे उनके हिसाब से du वाले अपने आप देते हैं। तो एक एडवर्टीजमेंट है, एडवर्टीजमेंट सर पहले भी देखा तो एक कलेक्टिव बिहेवियर है, ये भी हमने पहले देख, पहले नहीं देखा, ये इन दोनों में से कोई भी मिल सकता है। एडवर्टीजमेंट भी सेल्फ पढ़ना होगा, कलेक्टिव बिहेवियर भी सेल्फ पढ़ना होगा, अलग से स्पेसिफिक एडवर्टीजमेंट की तो बुक आपको मार्केट में मिल सकती है। और collective behaviour, collective bargaining, sorry मैं बिहेवियर बोल गया, बार्गेनिंग, बार्गेनिंग में जो हम दुकान से तोल भाव मोल करते हैं, भाई इतने का नहीं इतने का, तो उसके क्या रूल्स होने चाहिए, उन सारी चीज़ों पे बात करेंगे।
इसका मार्केट में बुक अवेलेबल इजीली नहीं होगा। du से जो बुक मिलेगा वही आपको पढ़ के और अच्छे से समझ के जाना पड़ेगा। अगला है जेनरिक इलेक्ट्रिक। जेनरिक इलेक्टिव में क्या है, एंटरप्रेन्योरशिप है, पहले भी आया था आपको याद होगा, वहाँ मिला होगा तो यहाँ मिल सक नहीं मिलेगा आपको। ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट पहले भी आया था, अगर वहाँ ले लिया होगा तो यहाँ नहीं देंगे वो। Finance for non financing executive, finance for non financing executive, non financing executive जैसे एनजीओ वगैरह है उनसे रिलेटेड थोड़ा बहुत होगा, तो ये थोड़ा सा आपका हो जाएगा। जहाँ फाइनेंस की बात आ जाती है वो हो जाता है हमारा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट, थोड़ा सा प्रैक्टिकल थोड़ा थ्योरेटिकल। तो सर इस दोनों के अंदर तो मैं भी नहीं कह सकता जो ऑप्शन है, बाकी इन दोनों के अंदर ये है। सर आप आगे मुझे बता दीजिए फर्दर स्टडी करेंगे तो कौन-कौन से सब्जेक्ट हमें ज़रूरी होगा ताकि हम वही लें। अगेन मैं कहूँगा अगर कॉमर्स लाइन से ही आप टच रहना चाहते हो, एमबीए करना चाहते हो, सीए करना चाहते हो, सीएस करना चाहते हो, या फिर आप एमकॉम करना चाहते हो, यही तो हमारे फील्ड्स हैं। या फिर आप कोई मैनेजमेंट का कोर्स करना चाहते हो, तो यही सारी हमारी फील्ड्स हैं। इस फील्ड्स को करने के लिए सबसे पहली बात तो मैनेजमेंट अकाउंट आपको आगे भी पढ़ना पड़ेगा। तो that's why मैंने कहा कि मैनेजमेंट अकाउंट, ऐसा नहीं है कि इनमें से कोई नहीं आएगा, आएगा, लेकिन मैनेजमेंट अकाउंट एक हाईलाइटेड होगा जो कि अगर आप अभी पढ़ लोगे तो आपको बेनिफिट मिलेगा। इसके अंदर से फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता आगे चल के, वो डिपेंड करता है किस यूनिवर्सिटी के अंदर आप जा रहे हो। हर यूनिवर्सिटी का अपना अलग-अलग सब्जेक्ट रहता है, ठीक है ना। इसके बाद ये तो मैं भी आपको क्लियर नहीं बताऊंगा कौन सा, बस मैंने कहा अगर ऑप्शन मिले आपको तो एक तो ये वाला एडवर्टीजमेंट भी इजी है, आप दोनों में से कोई भी चूज़ करिए। देखिए हर बच्चे का अपना कैपेसिटी है, एक बार ज़रूर पढ़ लें आप, थोड़ा सा आ, आप यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं। दूसरा आप स्टडी मटेरियल डाउनलोड करिए और उसको थोरली पढ़ लीजिए, टॉपिक्स टॉपिक्स और थोड़ा अंदर का पढ़ लीजिए, उसके हिसाब से डिसीजन लीजिए, एकदम से फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है। एंटरप्रेन्योरशिप ट्रेनिंग डेवलपमेंट ये भी थोड़ा थोड़ा पढ़ के आप लें, इन दोनों का मैंने बता दिया। अब बच्चों का क्वेरी है कि सर हमारे पास ऐसा रहता है कि अभी तो फॉर्म ही नहीं आया, हम कहाँ भरना नहीं भरना। तो अभी आपका फॉर्म नहीं आया है, चाहे रेगुलर रेगुलर वालों को तो पहले ही भरवा लिया जाता है, एंड नॉन कॉलेज वालों का तो अभी एग्ज़ाम ही नहीं हुए हैं, तो, आ, आ, उसके फोर्थ सेमेस्टर के तो अभी एग्ज़ाम ही नहीं हुए क्योंकि उनका अगस्त में होना फोर्थ सेमेस्टर। एसओएल वालों ने एग्ज़ाम दे दिया, सेकंड फेज़ वालों ने तो अभी एग्ज़ाम नहीं दिया। तो फॉर्म जो है वो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी जैसे फॉर्म आएंगे। तो फॉर्म के चक्कर में मत रहिए कि फॉर्म भरेंगे तभी हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे, आप पढ़ना स्टार्ट कर सकते हैं पहले से, नहीं तो बाद में फिर से प्रॉब्लम हो जाएगी आपको, ठीक है ना। मैं सिंपली मैं बताना चाहता हूं कि जैसे कि पाँचवें सेमेस्टर का मैंने लास्ट वीडियो में बोला था, कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि सर वीडियो कैसे होगा, लाइव होगा, यूट्यूब पे आएगा नहीं आएगा, तो मैं अगेन क्लियर कर दूं, एप्लीकेशन पे 20 तारीख से स्टार्ट होगा बैच, और प्राइस रखा है मैंने, ज़्यादा बहुत बड़ा प्राइस नहीं है, सेवन डबल नाइन रुपीज़ रखा है।
इसके साथ स्टडी मटेरियल इस बार मैं अपनी तरफ से जो है प्रोवाइड करने वाला हूँ। हार्ड कॉपी कोरियर होगा आप सभी को, उसके हिसाब से सेवन डबल नाइन का प्राइस है। ये आपका लाइव क्लास, उसके साथ साथ सारे रिकॉर्डेड और जितने नोट्स हैं और सारे फीचर्स जो एप्लीकेशन में अवेल करते हो, स्ट्रेटेजिक हो, एग्जाम टाइम पे आपका क्या स्ट्रेटेजी प्लान हो, वो सारी चीज़ें हम एप्लीकेशन पे डिस्कस करते हैं। उसका प्राइस ये है जो कि सिंपली स्टेट है। साथ के साथ सर यूट्यूब पे आएगी नहीं, यूट्यूब पे भी सारी क्लासेस आएगी। यूट्यूब पे क्लासेस आने में थोड़ा सा डिले होता है, जैसे कि जो बच्चे यूट्यूब पे पढ़ रहे थे वो समझ सकते हैं, क्योंकि आफ्टर एडिटिंग आता है। तो अगर ये 20 को स्टार्ट हो रहा है तो 20 को यूट्यूब पे नहीं आएगा, थोड़ा टाइम लगेगा। सर हफ्ते में 3 दिन ही क्लास होंगी आपकी, हफ्ते में 3 दिन क्लास होगी, क्योंकि हमारे पास पूरे के पूरे 5 महीने पड़े हुए हैं। और पाँच, ये 5 महीने की फ़ीस है, ये 1 महीने की फ़ीस नहीं, ये पूरे 5 महीने की फ़ीस बता रहा हूँ मैं। मैंने फ़ीस, सब कुछ बच्चे बोलेंगे, देखो जो बच्चे पढ़ रखा है तो उनको तो क्वेश्चन मार्क है ही नहीं कि सर कैसा पढ़ाएंगे। ये फ़ीस स्ट्रक्चर इसलिए रखा है कि छोटा सा छोटा, मतलब जिनका मतलब कि मान के चलो फाइनेंस की बहुत दिक्कत है वो भी लाइव क्लास में ज्वाइन हो सकता है, और जो बच्चा ज्वाइन ही नहीं हो सकता उसके लिए यूट्यूब पे हम पूरी हेल्प करने की कोशिश करते हैं, मदद करने की, ठीक है ना। आप सभी जुड़िए। अगर रेफरल करता है कोई बच्चा तो हमने अभी रेफरल program चलाया हुआ है, रेफरल करता है तो पर स्टूडेंट के हिसाब से एक फिक्स अमाउंट डिडक्शन मिल जाता है, हंड्रेड रुपीज़ का डिडक्शन। जैसे मान लीजिए आपने कोर्स खरीदा, आपने एक दूसरे दोस्त को भी कराया, लेकिन आपके फेवर से रेफरल आता है, बताएंगे तो आपको हंड्रेड रुपीज़ का कैशबैक मिल जाता है इंस्टेंट। तो वो एक हमने दे रखा है। बस एक है कि आप मेरी रीच ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, मैं ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट से कम्युनिकेट कर पाऊँ। आने वाले टाइम में मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको बेहतर और बेटर क्वालिटी का आपको क्लास प्रोवाइड हो, और एक एक चीज़ कॉन्सेप्ट से आप देखोगे ना, बिलीव मी टेन ईयर मैंने पूरा रिकॉर्ड कर लिया है। इन दिनों में छुट्टी था तो मैंने पूरा रिकॉर्ड किया, तीन चार दिन से वीडियो भी नहीं आ रही थी, रिकॉर्ड हो चुका है, एप्लीकेशन पे डल चुका है वो। इसके बाद जो क्लासेस होंगी मैं नोट्स दूंगा, बुक्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। उस नोट्स का मतलब क्या होगा सर, बुक के भी सारे क्वेश्चंस होंगे, पास्ट ईयर के भी सारे क्वेश्चंस होंगे, और प्लस मेरे सारे सिस्टमेटिक क्वेश्चंस होंगे, जिसको करने के बाद एग्जाम के अंदर एक भी क्वेश्चन, इनफैक्ट थ्योरी का भी, अगर आप बोलोगे कि सर ये थ्योरी का क्वेश्चन भी अलग आ गया तो पॉसिबल ही नहीं है। तो एग्जाम के अंदर आपका पूरा पेपर आएगा बिल्कुल सेम एज इट इज़, उस फॉर्मेट पे हम काम करने वाले हैं। तो बस बच्चों आपको यही जानकारी देनी थी। फॉर्म du का अभी नहीं आया, जब आएगा तब भर लेना। Thank you so much, stay connected, subscribe करें चैनल को, दोस्तों को शेयर करें और जुड़े रहें, और सारी नोटिफिकेशन अब रेगुलर बेसिस पे आना स्टार्ट हो जाएगी। तो बस मुझे आपको यही समझाना था। आप इसे नोट भी कर लें अपने रजिस्टर में, और एक बार आपके पास समय है, अभी टाइम है, आप गूगल कर लें, यूट्यूब पे देख लें, या फिर आप du के sol के साइट पे सारे सब्जेक्ट्स के स्टडी मटेरियल जिसके मिल पा रहे हैं उसको आप क्या कर सकते हो, रीड कर सकते हो। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। बीस तारीख से क्लास स्टार्ट है, भूलना नहीं है। तो नेक्स्ट वीडियो में, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, ठीक है।